नेक्स्ट टॉपिक जो है ना अपना वो है Flower. Flower बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी तक जो भी हमने डिस्कस किया ना वो बेसिक टॉपिक थे, अभी मेन टॉपिक ना शुरू हो रहा है Flower से, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैंने इन्फ्लोरेसेंस बताया था, उसमें मैंने बताया था Flower के फॉर्मेशन कैसे होता है। कैसे होता है Flower के फॉर्मेशन, क्या होता है? बेसिकली सूट मेरिस्टेम होता है। चलो मैं इसको बना देता हूँ। जैसे ये सूट मेरिस्टेम है, सूट मेरिस्टेम का जो ऊपर वाला पार्ट है ये एपिकल मेरिस्टेम होता है। तो कुछ इन्वायरमेंटल और हार्मोनल चेंजेस की वजह से ये एपिकल मेरिस्टेम क्या होता है, किसमें कन्वर्ट होता है, फ्लोरल मेरिस्टेम में कन्वर्ट होता है। उसके बाद ना, क्योंकि सूट मेरिस्टेम क्या करता था, नोड्स बनाते थे, है ना, तो ये नोड्स के प्लेस पे देखो ध्यान से, जो नोड्स का है ना प्लेस, नोड्स के प्लेस पे ये क्या करेगा, यहाँ पे अपेंडेजेस बियर करेगा। अपेंडेजेस में क्या होता है, यहाँ पे ग्रीन कलर का अपेंडेजेस बियर करेगा पहले नोड पे, जिसको हम लोग सेपल्स बोलते थे। उसके कलर, कलरफुल अपेंडेजेस ग्रो करेगा जिसको पेटल्स बोलते हैं। उसके बाद उसके जस्ट ऊपर जो होता है ना, यहाँ पे androecium बियर करेगा ऐसे करके, आ, जिसमें क्या होता है, एंथर होता है। और सबसे ऊपर जो होगा ना, सबसे ऊपर क्या बियर करेगा, यहाँ पे सबसे ऊपर वाले नोड पे क्या बियर करेगा बताओ, पिस्टल बियर करेगा, है ना। तो बेसिकली क्या होता है, जो सूट मेरिस्टेम है ना, यही फ्लोरल मेरिस्टेम में कन्वर्ट होता है। और फर्दर जो फ्लोरल मेरिस्टेम है ना, हर नोड पे ये ग्रो करता है और हर नोड पे एक स्पेशल स्पेशल फ्लोरल अपेंडेजेस को बियर करता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। तो इसमें देखो ध्यान से क्या होता है, नॉर्मली जो Flower होते हैं ना, उसमें क्या होता है, फोर पार्ट्स होते हैं या फोर वॉर्ल भी इसको बोला जा सकता है। सबसे पहला क्या बताया था, सबसे नीचे क्या था, सेपल्स, जो ग्रीन कलर का होता है किसी भी Flower में, है ना। उसके जस्ट ऊपर क्या होता है, पेटल्स। पेटल्स कैसा होता है, कलरफुल होता है। उसका मेन फंक्शन क्या होता है, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करना, है ना। अगला, अगला स्टेमन। स्टेमन क्या होता है, एंथर प्लस फिलामेंट। देखो ये वाला पार्ट एंथर है और इसको जो अटैच करता है ना मेन एक्सिस से, इसको फिलामेंट बोलते हैं। Anther plus filament is known as stamen. उसके अलावा कार्पल, जो पिस्टल है ना, उसमें क्या होता है, उसको हम लोग कार्पल बोलते हैं। ठीक है, यहाँ तक। तो इनमें से ये स्टेमन और कार्पल जो होता है ना, ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है Flower का, क्योंकि स्टेमन जो होता है ये मेल पार्ट होता है और ये कार्पल फीमेल पार्ट होता है। उसके अलावा ये जो है ना, ये नॉन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, तो इसको एक्सेसरी ऑर्गन भी बोला जाता है। यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल। तो देखो जिस तरह पेट्योल इसमें बताया था ना, उसी तरह इसमें पेडिकल होता है। और ये पेडिकल क्या होता है, यहाँ पे स्वेलन हो जाता है। ये जो स्वेलन पेडिकल है ना, इसको हम लोग थैलामस बोलते हैं। ये दोनों समझ में आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सबसे पहला जो सबसे पहले नोड पे क्या बियर कर रहा है, यहाँ पे सेपल्स बियर कर रहा है। सेपल्स क्या होता है बताओ, ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर जो होता है ना Flower के बेस पे, उसको सेपल्स बोलते हैं। उसके जस्ट ऊपर petals, sepals and petals non reproductive part of flower था। उसके जस्ट ऊपर क्या है, यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे ये फिलामेंट है और ये एंथर है, दोनों को मिला के हमने क्या बोला, स्टेमन बोला।
ठीक है, और ये वाला पार्ट कार्पेल है पूरा, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद अब ध्यान देना यहाँ पे, ये जो है ना, ये जो सेपल्स, इसके चार पार्ट्स हो गए। सबसे नीचे वाले पार्ट से शुरू करते हैं। जो सेपल्स है ना, सारे सेपल्स, एक को सेपल्स बोला जाता है, सारे सेपल्स को अगर मिला दिया जाए ना तो उसके लिए टर्म यूज होता है कैलिक्स, ठीक है, कैलिक्स टर्म यूज होता है। उसके अलावा सारे पेटल्स को अगर मिला दिया जाए ना तो कलेक्शन ऑफ पेटल्स को क्या बोलते हैं, उसके लिए यूज होता है टर्म कोरोला, ठीक है, यहाँ तक। अब हम लोग मेल पार्ट को देखते हैं। मेल पार्ट क्या था, स्टामेन। सारे स्टामन को अगर मिला दिया जाए ना तो उसको हम लोग बोलते हैं androecium. क्लियर है यहाँ तक? देखो, और अगर सारे फीमेल पार्ट को अगर मिला दिया जाए ना तो gynoecium. इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, जैसे गायनिकोलॉजी क्या होता है, फीमेल, बताओ डॉक्टर, जो फीमेल की डॉक्टर होती है उसको गायनिकोलॉजी बोला जाता है। तो जो कार्पल्स होते हैं ना उसके कलेक्शंस को जिम, इसको gynoecium बोलते हैं, मतलब फीमेल वाले पार्ट का collection gynoecium, androecium, corolla, calyx. यहां तक समझ में आ गया, बिल्कुल क्लियर है यहां तक, ठीक है। अब देखते हैं, अगर कोई कंप्लीट Flower है, कंप्लीट Flower का मतलब क्या होता है, चारों वोर्ल प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है, सारे प्रेजेंट होने चाहिए। अगर इसमें से कोई भी एक मिसिंग है तो उसको हम लोग बोलते हैं, अगर कोई भी मिसिंग है तो उसको हम लोग बोलते हैं इनकम्प्लीट Flower. अगर चारों होल प्रेजेंट है इसका मतलब क्या होगा, वो उसमें क्या मेल पार्ट भी होगा, androecium भी होगा और gynoecium भी होगा। इसका मतलब ये Flower कैसे Flower होंगे, बायसेक्सुअल Flower होंगे, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर इनकम्प्लीट Flower है उसमें एक वॉर्ल एब्सेंट होगा, या तो मेल होगा या फीमेल होगा, तो इन जनरल यूनिसेक्सुअल Flower होंगे, ठीक है। उसके अलावा ट्राइमेरस Flower हो सकता है, जैसे अगर मान लो ट्राइमेरस का मतलब होता है मल्टीपल ऑफ थ्री, अगर उसमें सेपल्स भी थ्री के मल्टीपल में, थ्री सिक्स ऐसे, पेटल्स भी थ्री के मल्टीपल्स में है, तो उसको ट्राइमेरस Flower. मोस्टली जो मोनोकॉट होते हैं ना वो ट्राइमेरस होते हैं, ठीक है, यहाँ तक। उसके अलावा कुछ कुछ Flower ना टेट्रामेरस भी होते हैं। टेट्रा मतलब फोर, मतलब सेपल्स पेटल्स ये सब सारे फोर के मल्टीपल्स में होंगे, या फोर होंगे, एट ट्वेल्व ऐसे ऐसे करके। एक होता है पेंटामेरस, ये इंपॉर्टेंट है, जितने भी डायकोट प्लांट होते हैं ना इन जनरल वो पेंटामेरस होते हैं। पेंटामेरस का मतलब क्या होता है कि उसके सेपल्स पेटल्स जो भी है ना ये फाइव फाइव के मल्टीपल में होंगे, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है। कुछ कुछ प्लांट जैसे लिली हो गया, उसमें क्या होता है ना कि जो कैलिक्स है, कैलिक्स मतलब बताओ, कैलिक्स सेपल्स के कलेक्शन, और कोरोला, कोरोला मतलब पेटल्स के कलेक्शन, वो ना इतने डिस्टिंग्विश नहीं होते, मतलब बिल्कुल सेपल्स ग्रीन नहीं होता और पेटल्स बिल्कुल कलरफुल भी नहीं होता, तो वो ना एक जैसे दिखते हैं, तो उसको पेरियंथ बोला जाता है। तो लिलिएसी फैमिली में पूछूंगा पेरियंथ क्या होता है, ठीक है, ये पता होना चाहिए। सबके लिए सिंबल होते हैं, कुछ कुछ सिंबल होते हैं, जैसे androecium के लिए ए होता है, gynoecium के लिए जी होता है, ऐसे ऐसे करके। आगे हम लोग सिमेट्री ऑफ Flower देखते हैं, तो ध्यान से देखना। अगर मान लो कि जैसे ये Flower है, इस Flower को हम लोग ना ऐसे एक से ज़्यादा प्लेन में हम लोग इसको कट करके डिसेक्ट कर सकते हैं, मतलब रेडियली सिमेट्रिकल है। तो रेडियली सिमेट्रिकल जो होते हैं Flower ना, उसको टू से ज़्यादा इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर सकते हैं। ऐसे Flower को एक्टिनोमॉर्फिक Flower बोला जाता है, एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री या रेडियल सिमेट्री। ठीक है, यहाँ तक। तो इसके एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं। इसके एग्जाम्पल बहुत बहुत ईजी है, चिली, धतूरा, मस्टर्ड। मतलब चिली धतूरा जो होता है ना, ये सोलेनेसी फैमिली से आता है, तो सोलेनेसी फैमिली में एक्टिनोमॉर्फिक या रेडियल सिमेट्री होगा। और मस्टर्ड, मस्टर्ड के बारे में ना एनसीईआरटी में बस इसका डायग्राम दिया हुआ है, प्रॉपर डिस्कस नहीं किया हुआ है। तो मस्टर्ड भी एक्टिनोमॉर्फिक में आता है। एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए, इस चैप्टर में मेनली एग्जाम्पल्स ही पूछे जाते हैं। अगला जाइगोमॉर्फिक। जाइगोमॉर्फिक ना बायलेटरल Flower है। बायलेटरल का मतलब होता है कि इसको ना बेसिकली हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, उससे ज़्यादा डिवाइड नहीं कर सकते, है ना। मतलब एक ही प्लेन, एक ही प्लेन से हम इसको मतलब डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो एक प्लेन ऐसे, उसी से हम लोग ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सिमेट्रिकली डिवाइड हो रहा है। तो इसमें पी आता है, मतलब जो फेवेसी फैमिली के होते हैं ना प्लांट, फेवेसी मतलब जो लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं वो इसमें आते हैं। तो पी, बीन्स दोनों हो गए फेवेसी फैमिली के। गुलमोहर और कैसिया, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जाते हैं क्वेश्चन। उसके अलावा एसिमेट्रिकल या इरेगुलर Flower, इसमें तो बहुत ईजी है, मतलब उसके कोई सिमेट्री है ही नहीं, तो उसका एग्जाम्पल काना है, ठीक है। तो इस तरह के प्लांट तुमने देखे होंगे कहीं कि अगर पानी ज़्यादा देर दिन तक स्टेगनेंट होता है ना, तो इस तरह के प्लांट होते हैं, है ना। ये Flower सुंदर सा भी दिखता है ऐसे, तो ये एसिमेट्रिकल Flower है। यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है। चलो अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अगला देखते हैं position of parts on the thalamus. देखो ये थैलामस है, इसके हिसाब से ना हम लोग देखते हैं कि इसके पार्ट्स कहाँ कहाँ हैं, मतलब चारों पार्ट्स, चार पार्ट मैंने बताए थे Flower के ना, चारों पार्ट्स कहाँ कहाँ हैं। एक होता है हाइपोगैमस। हाइपोगैमस जो होता है ना, ये बेसिकली हम लोग gynoecium के लेवल से हम लोग लेते हैं। gynoecium मतलब फीमेल है ना, फीमेल वाले पार्ट से जो पिस्टल वाला पार्ट है ना, इससे हम लोग लेते हैं, ठीक है। तो अगर मान हाइपोगैमस, गैमस हाइपो, इसका मतलब क्या है कि gynoecium के नीचे सब कुछ होगा, मतलब ध्यान देना gynoecium के सब कुछ नीचे होगा, इसका मतलब क्या है कि इस केस में सुपीरियर ओवरी होगा, है ना, क्योंकि gynoecium के अंदर ही ओवरी होता है, है ना, ओव्यूल होता है, तो सब कुछ नीचे है, तो इस केस में सुपीरियर ओवरी होगा, ठीक है, यहाँ तक। उसके अलावा पेरीगैमस, पेरीगैमस का मतलब क्या होता है कि gynoecium यहाँ पे है, gynoecium मतलब क्या, ओवरी, ओव्यूल यहाँ इस लेवल पे है, और इसके चारों बगल, चारों बगल इसी लेवल पे, ऑलमोस्ट इसी लेवल पे ना सब कुछ है, तो इसको हम लोग पेरीगैमस बोलते हैं, इसके चारों बगल है। इपीगैमस, इपीगैमस मतलब सब कुछ जो है ना वो gynoecium के ऊपर है, gynoecium नीचे है और इसके ऊपर है सब फ्लोरल पार्ट, तो ये इपीगैमस हो गया। चलो एग्जाम्पल्स देखते हैं सबके, बहुत इंपॉर्टेंट है।
तुमने जैसे कि कभी भी एप्पल को अगर तुम खाओगे या गावा खाओगे तो उसमें देखना क्या होगा, ऐसे फ्रूट होगा, यहाँ पे ऐसे इसका, यहाँ पे ऐसे डंठल लगा होगा और फ्रूट के आगे ऐसे ऐसे कुछ कुछ होता है और इसमें कुछ कुछ होता है ऐसे ऐसे करके, है ना। तो ये क्या है, ये सब जो पार्ट है ना, ये वाला ये पार्ट को डिनोट कर रहा है। इसका मतलब ये है कि इसका जो ओवरी है, ध्यान से समझना, ओवरी क्या है इसका, इंफीरियर ओवरी है, मतलब और सब चीज क्या है, ऊपर है, इपिगैमस है। समझ में आ गया यहाँ तक? तो इसके गावा, एप्पल, कुकुम्बर और रे फ्लोरेट ऑफ सनफ्लावर, अभी समझ नहीं आएगा रे फ्लोरेट ऑफ सनफ्लावर, मैं इसको समझाऊँगा। तो इसके ये एग्जाम्पल है। तो अगर मैं इपिगैमस की बात करूँ तो इस केस में क्या होगा, ओवरी इंफीरियर होगा। हाइपोगैमस के केस में अगर मैं बात करूँ तो ओवरी क्या होगा, सुपीरियर होगा। ठीक है, ये समझ में आ गया। सबसे ज्यादा जिसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं वो पेरीगैमस से है। इसके रोज, प्लम और पीच, तीन एग्जाम्पल है, ऐसे मतलब सीक्वेंस में याद हो जाएँगे। ठीक है, उसके अलावा हाइपोगैमस, हाइपोगैमस में ना एग्जाम्पल है mango, brinjal, China rose, mustard. ये याद करना पड़ेगा, इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, है ना। ठीक है, इसमें गावा और एप्पल तो आराम से याद हो जाएगा। चलो, ये position of the parts of thalamus ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको हम लोग किसके रिस्पेक्ट में लेते हैं, gynoecium के रिस्पेक्ट में लेते हैं हमेशा। gynoecium मतलब ओवरी के रिस्पेक्ट में। क्लियर है यहाँ तक? चलो आगे देखते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ रे फ्लोरेट, रे फ्लोरेट किसके रे फ्लोरेट, सनफ्लावर में रे फ्लोरेट होते हैं, उसमें क्या होगा, सुपीरियर ओवरी होगा, इंफीरियर ओवरी होगा, क्या होगा बताओ। अभी जस्ट मैंने बताया था ना, रे फ्लोरेट जो होता है उसमें कैसा होता है, किस टाइप का होता है, इपीगैमस होता है। इपीगैमस मतलब एवरीथिंग एबव द gynoecium, तो इसमें ओवरी इंफीरियर होगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओवरी इंफीरियर। ये 2020 का क्वेश्चन है तो ये इंपॉर्टेंट है। चलो अगला देखते हैं। The ovary is half inferior in, बताओ क्या होगा इसमें, हाफ इंफीरियर, हाफ इंफीरियर, इसको मैं बोल सकता हूं जो ये बीच वाला था पेरीगैमस, इसमें क्या बोल सकता हूं कि ओवरी हाफ इंफीरियर, है ना। इसमें यहां पे लिख देता हूं ओवरी हाफ इंफीरियर, तो ovary half inferior, rose plum peach, तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, इसमें प्लम हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि मस्टर्ड और ब्रिंजल ये क्या होगा बताओ जल्दी से, क्या होगा, फर्स्ट वाला था ना यहाँ पे, मैंने इसमें बताया था, इसमें सुपीरियर ओवरी होगा। उसके अलावा सनफ्लावर, सनफ्लावर में क्या होगा, ओवरी इंफीरियर होगा। यहाँ तक क्लियर है, ये बहुत इजी इजी था। चलो आगे देखते हैं।
अगला कुछ कुछ टर्म है ना, ये एक्स्ट्रा टर्म है, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। एक ब्रैक्ट होता है। ब्रैक्ट क्या होता है ना, कभी-कभी क्या होता है कि अगर मान लो कि जो Flower है ना, जैसे मैंने स्टिप्यूल वहां पे बताया था, उसी टाइप से अगर reduce leaf at the base of pedicle of flower, अगर Flower के बेस पे ये Flower ऐसे ऐसे करके और इसके बेस पे अगर कुछ रिड्यूस लीफ हो ना तो उसको ब्रैक्ट बोलते हैं। अगर ब्रैक्ट हो तो ब्रैकेटेड Flower, अगर नहीं हो तो ई ब्रैकेटेड Flower. क्लियर है यहाँ तक? इसी तरह लीफ में क्या था, स्टिपुलेटेड और ई स्टिपुलेटेड Flower. ठीक है यहाँ तक, ठीक है। अब कैलिक्स के बारे में देखते हैं। देखो कैलिक्स में क्या था, कैलिक्स किसका कलेक्शन है, calyx is collection of sepals. अगर मान लो सारे सेपल्स ऐसे फ्री फ्री हैं, सारे फ्री फ्री अगर सेपल्स हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं, देखो ध्यान से, अगर सारे फ्री फ्री है तो बहुत सारे सेपल्स दिखेंगे अपने को, पॉलीसेपलस। सारे फ्री फ्री अगर सेपल्स हैं तो पॉलीसेपलस, तो इसका एग्जांपल है मस्टर्ड। अगर सारे सेपल्स, देखो ध्यान से, जैसे इस केस में देखना, ये ना जो सेपल्स है ना, सारे सेपल्स ऐसे ऐसे फ्यूज्ड है। अगर ये फ्यूज्ड है तो ये सारे के सारे जहां ये फ्यूजन होता है ना, उसको हम लोग गेमो टर्म यूज करते हैं बायो में, तो गेमोसेपलस। गेमोसेपलस मतलब सेपल्स इज फ्यूज्ड। पॉलीसेपलस मतलब क्या, मल्टीपल सेपल्स दिख रहे हैं, इसका मतलब सेपल्स फ्यूज नहीं हुए हैं। तो गैमोसेपलस के एग्जाम्पल होता है धतूरा। धतूरा यहाँ पे देख लिया हमने एग्जाम्पल में। अगला, अगला देखते हैं, एक मुस्टेडा प्लांट होता है। ये ना ओल्ड एनसीईआरटी में दिया हुआ था इसका फोटो। मुस्टेडा प्लांट में क्या होता है ना, ये जो सेपल्स है, ध्यान से देखना, ये Flower है और यहाँ पे जो सेपल्स है ना, ये ऐसे पूरा ऐसे लंबा सा हो गया है। ये लंबा सा जो है ना, इसको एडवर्टीजमेंट फ्लैग बोलते हैं। क्यों बोलते हैं इसको एडवर्टीजमेंट फ्लैग? इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये क्या करता है ना, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करता है for pollination of the flower. ठीक है, तो एडवर्टीजमेंट की तरह एक्ट कर रहा है कि यहाँ पे Flower है, है ना, तो इसको मुस्टेडा प्लांट में एडवर्टीजमेंट फ्लैग होता है। अभी हमने सनफ्लावर में रे फ्लोरेट देखा था। क्या होता है रे फ्लोरेट? देखो जब भी हम सनफ्लावर प्लांट को देखते हैं ना, तो उस केस में देखो ध्यान से हमेशा क्या होता है, उसके जो साइड साइड में होते हैं ना, ऐसे ऐसे होते हैं Flower, है ना, साइड साइड में ऐसे ऐसे होते हैं और बीच में ना ऐसे ऐसे छोटे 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 होते हैं। ये जो बीच वाले है ना, इसको हम लोग बोलते हैं डिस्क फ्लोरेट। इसको क्या बोलते हैं, डिस्क फ्लोरेट। और जो साइड साइड में है ना, इसको हम लोग बोलते हैं रे फ्लोरेट। तो सनफ्लावर में जो इसमें ये Flower लेट है, ये दो तरह के हो सकते हैं, बीच में डिस्क फ्लोरेट और साइड साइड में रे फ्लोरेट। ठीक है, रे फ्लोरेट का बताया था अभी मैंने, क्या बताया था बताओ, क्या था उसमें, इंफीरियर था ओवरी, है ना, इंफीरियर ओवरी था। अब ध्यान से देखना यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इसको इसलिए डिस्कस किया है क्योंकि फैमिली ऑफ सनफ्लावर को ना कंपोजिटी फैमिली बोलते हैं। कंपोजिटी फैमिली जो होता है ना, ये मोस्ट एडवांस डायकॉट फैमिली है। देखो मोनोकॉट और डायकॉट में मोनोकॉट इज मोर एडवांस, और अगर डायकॉट की बात करूं तो डायकॉट में ये जो कंपोजिटी फैमिली है ये सबसे ज्यादा एडवांस है और इसके अंदर सनफ्लावर आता है। ठीक है, ठीक है, इसमें क्या होता है, जो सेपल्स मतलब नीचे वाले पार्ट होते हैं ना, वो मॉडिफाई हो जाते हैं हेयरी लाइक स्ट्रक्चर्स में, जिसको हम लोग पेपस बोलते हैं। सेपल मॉडिफाई हो जाता है पेपल्स में। देखो ध्यान से, यहाँ पे जो सेपल्स है ना, ये मॉडिफाई हो गया ऐसे हेयरी लाइक स्ट्रक्चर्स में, इसको पेपस बोलते हैं। ठीक है, तो ये पेपस अपने लिए इंपॉर्टेंट है। ये पेपस यहाँ पे हो गया ना, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। इस पेपस का फंक्शन क्या होता है, इस पेपस का फंक्शन होता है, ये हेल्प करता है हमें डिस्पर्सन ऑफ सीड में। ठीक है, यहाँ तक ये हेयरी लाइक स्ट्रक्चर है जो डिस्पर्सन ऑफ सीड में हमें हेल्प करता है। ठीक है, अब देखो नॉर्मली क्या होता है ना, जब भी Flower फ्रूट में कन्वर्ट होता है, मतलब सीड में, सीड बना के फ्रूट बनाता है, तो उसके जो एक्सेसरी पार्ट होते हैं ना, वो सब सारे वहां से सेड ऑफ हो जाते हैं। ठीक है, एक्सेसरी पार्ट में कौन कौन से हो जाएंगे, सेपल्स, पेटल्स, ये सब। ठीक है, इवन androecium भी सेड ऑफ हो जाता है, बस gynoecium बचा रहता है। gynoecium के भी ऊपर वाले पार्ट सेड ऑफ हो जाते हैं, बस नीचे वाला पार्ट बचा रहता है, ओवरी वाला, ओव्यूल वाला पार्ट बचा रहता है। बट कुछ कुछ Flower में क्या होता है ना, सेपल्स कुछ कुछ प्लांट में सेपल्स परसिस्टेंट होता है। जैसे तुमने देखा होगा टोमेटो, देखो टोमेटो के ऊपर देखना ऐसे करके, यहाँ पे ऐसे ग्रीन ग्रीन ऐसे ऐसे लगा रहता है, साथ में ब्रिंजल पे भी ऐसे ग्रीन ग्रीन लगा रहता है। ये ग्रीन ग्रीन क्या है, सेपल्स ही तो है ना। तो इसमें क्या हो रहा है, सेपल्स परसिस्टेंट है। तो परसिस्टेंट सेपल्स जो है ना, किसके एग्जाम्पल है, परसिस्टेंट सेपल्स किसमें होता है, टोमेटो में भी ग्रीन ग्रीन होता है पीछे की तरफ, है ना। उस तरह चिलीज में भी होता है, ब्रिंजल में भी होता है, सिमिलरली कॉटन में भी होता है और धतूरा में भी होता है। धतूरा में भी देखना ऐसे करके, धतूरा कैसे ऐसे नुकले नुकले होते हैं ना, तो पीछे ऐसे ऐसे ग्रीन कलर का लगा रहता है, तो ये क्या है, सेपल्स है। तो इसमें परसिस्टेंट सेपल्स होता है। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। अगला, जिस तरह हमने हमने कैलिक्स में किया था उसी तरह कोरोला के लिए देखते हैं। अगर कोरोला फ्यूज्ड हो, ध्यान से सुनना, अगर फ्यूज्ड हो कोरोला, मतलब सारे के सारे पेटल्स अगर फ्यूज्ड हो, तो उसको हम लोग बोलेंगे गैमो, गैमो मतलब फ्यूज्ड पेटलस, गैमोपेटलस। अगर फ्री हो तो पॉलीपेटलस, है ना, क्योंकि उसमें मल्टीपल पेटल्स दिखेंगे अपने को, तो पॉलीपेटलस। यहाँ तक क्लियर है? ये पार्ट्स ऑफ Flower है, बहुत ईजी है, इसको देखना एनसीईआरटी से समझ आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखो अगला जो टर्म है ना, aestivation है। aestivation से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है अपने लिए। aestivation का मतलब क्या होता है ना, सेपल्स और पेटल्स, ध्यान से सुनना, सेपल्स और पेटल्स, androecium gynoecium का यहाँ अरेंजमेंट नहीं है। सेपल्स और पेटल्स जो है ना, ये कैसे अरेंज्ड है, तो इसको हम लोग aestivation बोलते हैं। ध्यान से सुनना, अगर मान लो जैसे पेटल्स ऐसे टच कर रहे हैं, जस्ट टच कर रहे हैं यहाँ पे, है ना, ओवरलैप नहीं कर रहे, बस टच कर रहे हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं, उसको बोलते हैं वॉल्वेट टाइप ऑफ aestivation. ठीक है, वॉल्वेट टाइप ऑफ aestivation में क्या होता है, सेपल्स एंड पेटल्स दोनों का बेसिकली हम लोग aestivation में दोनों देखते हैं, सेपल्स और पेटल्स दोनों देखते हैं। मेनली अगर देखना है तो पेटल्स देखते हैं हम लोग यहाँ पे। ठीक है, यहाँ तक। तो इस केस में देखो क्या होता है, कि जैसे ये वॉल्वेट टाइप है, वॉल्वेट टाइप में क्या होता है ना कि ऐसे जस्ट ये टच करता रहता है बट ये ओवरलैप कभी नहीं करता है ना। तो इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, इसके एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट है यार, पूछे जाते हैं। कैलोट्रॉपिस, क्रूसीफेरा, क्रूसीफेरा, ठीक है, उसके सोलेनेसी फैमिली, लिलिएसी फैमिली, ठीक है, ये एग्जाम्पल हो गए इसके। उसके अलावा अगर हम लोग अगला देखें तो अगले में क्या है कि यहाँ पे देखो ये ओवरलैप कर रहा है, एक ध्यान से सुनना, एक यहाँ से ये ओवरलैप कर रहा है, ये इस पे ओवरलैप कर रहा है, ये इस पे ओवरलैप कर रहा है, ऐसे ऐसे ओवरलैपिंग कर रहा है, है ना, one overlap with the other. तो इस, इस तरह के पैटर्न को हम लोग बोलते हैं ट्विस्टेड टाइप, ठीक है, क्लियर है। ये रेगुलर ओवरलैपिंग है पूरे में, तो ये ट्विस्टेड टाइप है। इसके एग्जाम्पल होते हैं cotton, China rose. China rose जो है ना मालवेसी फैमिली में आता है, ठीक है। इससे पहले मैंने क्या बताया था, सनफ्लावर कंपोजिटी फैमिली में आता है, चाइना रोज मालवेसी फैमिली में आता है, और लेडी फिंगर। इनमें क्या होता है, ये ट्विस्टेड टाइप ऑफ aestivation होते हैं। क्लियर है यहाँ तक। उसके अलावा आगे हम देखते हैं अगला जो है ना ये वाला, ये जो aestivation है ना इसको हम लोग बोलते हैं इम्ब्रिकेटेड टाइप। इम्ब्रिकेटेड को हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे, उससे पहले डिस्कस करते हैं वैक्सिलरी या डिसेंडिंग इम्ब्रिकेटेड, ठीक है, ये पैप्लो, पैप्लोनेसियस। इसमें क्या होता है ना कि ध्यान देना यहाँ पे, ये नीचे एक ऊपर से ऐसे करके कवर करता रहता है, ठीक है, दो ऐसे रहते हैं और ये दोनों ऐसे रहते हैं और ये दोनों नीचे से ऐसे फ्यूज रहता है, ठीक है। तो इसमें देखो एक जो पेटल है ना ये ऐसे रहेगा, ऐसे ऊपर से कवर करता हुआ रहेगा, और एक नीचे से ऐसे रहेगा, मतलब दो ऐसे नीचे नीचे रहेंगे, फिर ये दोनों नीचे वाले जो है ना ये फ्यूज भी रहेंगे। तो ध्यान से देखना, ऊपर वाले को वैक्सिलम या स्टैंडर्ड बोलते हैं, ये जो दोनों साइड है ना इसको विंग या एले बोलते हैं, ठीक है, और जो ये नीचे वाला है ना इसको कील या कैरिना बोलते हैं, ठीक है, और ये कील और कैरिना जो है फ्यूज रहता है। तो इसको, इस वाले पार्ट को ना वैक्सिलरी या डिसेंडिंग इम्ब्रिकेटेड, ध्यान से सुनना, इम्ब्रि-, डिसेंडिंग इम्ब्रिकेटेड, ठीक है, तो डिसेंडिंग इम्ब्रिकेटेड या पेप्लोनेसियस बोलते हैं। ये ना बेसिकली फेबेसी फैमिली में हमें देखने को मिलता है। फेबेसी ये इंपॉर्टेंट है, जब मैं फेबेसी फैमिली बताऊंगा ना वहां पे भी डिस्कस करूंगा क्या था कील, क्या था कैरिना, क्या था विंग। तो पी और विंस में दिखता है। ये इम्ब्रिकेटेड है। इम्ब्रिकेटेड में क्या होता है ना बेसिकली यहाँ पे ध्यान से देखना, एक ये है, ध्यान से सुनना, एक ये है, इसको दो ओवरलैप कर रहा है, ये दोनों ओवरलैप कर रहा है और इन दोनों को ओवरलैप कर रहा है ये नीचे वाले, है ना, इसको बोलते हैं इम्ब्रिकेटेड टाइप। ये कैसिया और गुलमोहर में देखने को मिलता है। गुलमोहर का ही साइंटिफिक नेम होता है डेलोनिक्स। डेलोनिक्स आगे आएगा सीड डिस्पर्सन में, ठीक है। कैसिया एंड गुलमोहर में ये इम्ब्रिकेटेड टाइप देखने को मिलता है। इसी को अगर हल्का सा देखो तो इसी का उल्टा पार्ट है, इसमें ये वाला पार्ट अंदर था, इसमें ये वाला पार्ट बाहर हो गया, ये वाला पार्ट इसमें बाहर है, ये वाला पार्ट इसमें अंदर हो गया, ये भी बाहर है, ये भी अंदर हो गया, तो इसलिए इसको बोलते हैं डिसेंडिंग इम्ब्रिकेटेड, ठीक है। यहां तक और पेप्लिनेसियस इसलिए बोलते हैं क्योंकि फेबेसी फैमिली का नाम पहले पेप्लिनेसियस था, ठीक है। तो पेप्लिनेसियस, डिसेंडिंग, इम्ब्रिकेटेड और vexillary. aestivation समझ में आ गया ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला जो पॉइंट है अपना androecium है। androecium is collection of, बताओ, कलेक्शन ऑफ मेल पार्ट, है ना। देखो अभी हम androecium को देख रहे हैं तो androecium क्या होता था, मेल पार्ट को हम लोग कलेक्शन को androecium बोलते थे। androecium में क्या होता था, एंथर और फिलामेंट को मिला के हम androecium बोलते थे, है ना। एंथर और फिलामेंट को मिला के क्या बोलते थे, स्टामिन, और स्टामिन के कलेक्शन को androecium बोलते थे। अब देखो इसमें दो टर्म यूज होते हैं, एक होता है कोहेजन, एक होता है एडेजन। देखो ध्यान से, जैसे फेविकॉल है, फेविकॉल क्या एडेसिव है। एडेसिव क्यों? क्योंकि वो दो अलग-अलग मटेरियल को कल-, अ, जोड़ता है, है ना। और कोहेजन का मतलब क्या होता है, अगर सेम मॉलिक्यूल के बीच में अगर फोर्स लग रहा हो तो उसको कोहेसिव फोर्स बोलते हैं। केमिस्ट्री में तो यही कॉन्सेप्ट है। तो कोहेजन का मतलब क्या होता है, अगर सिमिलर वोल अगर फ्यूज हो रहा है ना तो उसको कोहेजन बोलते हैं, ठीक है। सिमिलर वोल मतलब अगर सेपल्स हो रहा है सिर्फ सेपल सेपल्स, पेटल्स हो रहा है सिर्फ पेटल पेटल्स, है ना। एडेजन, एडेजन का मतलब होता है कि अगर डिसिमिलर वोल्स अगर सेपल्स पेटल के साथ फ्यूज कर गया तो उसको हम लोग बोलेंगे एडहीजन, ठीक है। तो कोहेजन को भी हम लोग देखते हैं, ठीक है। अगर जब हम लोग androecium, ध्यान से सुनना, जब androecium यूनाइट कर जाता है to their filament known as adelphy, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब देखो ध्यान से, अभी तक नहीं, अगर नहीं समझ में आया तो आगे देखते हैं। एक होता है मोनो एडेल्फस, मोनो एडेल्फस, एडेल्फी से एडेल्फस आया, ये कोहेजन का एग्जाम्पल है। इसमें क्या होता है ना कि cohesion of all filament into the single bundle. ये देखो ध्यान से, ये ना, ये बेसिकली ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला ध्यान से सुनना, ये जो है ना ये फीमेल पार्ट है, इसमें मेल पार्ट ऐसे ऐसे था, बहुत सारा मेल पार्ट था, ये सारा का सारा मेल पार्ट जो है ना फ्यूज कर गया और सिर्फ ऊपर वाला पार्ट, ऊपर वाला पार्ट ऐसे दिख रहा है। तो ये चाइना रोज का मैंने एग्जांपल दिखाया है यहाँ पे। देखो चाइना रोज में कुछ इस तरह से दिखता है ना, इसमें क्या होता है, सारे के सारे मेल पार्ट फ्यूज करके, ध्यान से सुनना, सारे के सारे मेल पार्ट फ्यूज करके यहाँ पे क्या हुआ, सिर्फ बाहर ये हल्का हल्का निकल रहा है, इसके पूरे के पूरे फिलामेंट जो है ना फ्यूज कर गए हैं। और ठीक है, androecium जब फिलामेंट से फ्यूज करता है उसको क्या बोलते हैं, एडेल्फी। और ये फ्यूज करके कितने बन गए, वन सिंगल बन गए, है ना, सिंगल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बना लिया है, इसको मोनोएडेल्फस बोलेंगे। मोनोएडेल्फस किसका एग्जाम्पल का एग्जाम्पल कौन हो जाएगा, मालवेसी फैमिली, हिबिस्कस या चाइना रोज, है ना। यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। उसके अलावा अगर डायएडेल्फस बोलो, डायएडेल्फस, एडेल्फस मतलब फिलामेंट का फ्यूजन, डाई मतलब टू, है ना। देखो पी में क्या होता है ना, जो गार्डन पी होता है पैसम सैटिवम, ये फेबेसी फैमिली का मेंबर है, इसमें टोटल टेन स्टामिन होते हैं, मतलब टेन क्या एंथर प्लस फिलामेंट, तो उसमें से ना नाइन एक साथ बंडल में आ जाते हैं और एक सिंगल ऐसे रह जाता है। तो देखो यहाँ से एक सिंगल ऐसे रह गया है यहाँ पे, और ये जो नाइन है ना ये ऐसे ऐसे फ्यूज कर गए हैं और फ्यूज करके यहाँ पे आ गए, तो डायएडेल्फस मतलब दो बंडल में आ रहे हैं, है ना, ठीक है। अगर पॉलीएडेल्फस, जैसे सिट्रस प्लांट में ना ऐसे रहता है, जैसे अगर सिट्रस प्लांट का ये Flower है ना, इसमें ये बहुत सारा एक साथ फ्यूज हो जाएगा, और इस तरह ना बहुत सारे बंडल अपने को दिखेंगे, तो इसको हम लोग बोलते हैं पॉलीएडल्फस। पॉलीएडल्फस भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है अपने, अपने लिए, ठीक है। यहाँ तक अगर समझ, समझ में आ गया, अगर वो फिलामेंट से अगर फ्यूज करता है तो उसको एडेल्फी बोलते हैं, है ना। अगर सिर्फ ऊपर वाला पार्ट अगर फ्यूज करता है, अब देखो यहाँ पे अगला सिनजेनेसिस और सिन एंड्रोसिस, तो इसमें क्या होता है सिनजेनेसिस, इसमें क्या होता है ना, only anther is united in bundle not filament. इसमें सिर्फ और सिर्फ एंथर, ध्यान से सुनना, जो ऊपर वाला पार्ट है सिर्फ वो फ्यूज कर रहा और ये वाला पार्ट नीचे बिल्कुल फ्यूज नहीं कर रहा, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिनजेनेसिस बोलते हैं। सिनजेनेसिस जो होता है ना कंपोजिटिव फैमिली में होता है। कंपोजिटिव फैमिली के मेंबर कौन होते हैं, सनफ्लावर फैमिली है ये, ठीक है। सिन एंड्रस, सिन एंड्रस, एंड्रस मतलब क्या, androecium. इसमें क्या होता है सिन एंड्रस, याद करो कहाँ मैंने ऐसे बताया था, ठीक है। सिन एंड्रस ऐसे मैंने बताया था जिम्नो, है ना, ऐसे जिम्नोसेपस सेपलस, है ना। सिन एंड्रस मतलब पूरे के पूरे androecium, सिन मतलब फ्यूजन होता है, androecium फ्यूज कर गया। androecium क्या किससे किससे मिलकर बना होता है, बेसिकली androecium स्टामिन से मिलकर बना होता है, मतलब पूरा पूरा स्टामिन, स्टामिन किससे मिलकर बना होता है, एंथर प्लस फिलामेंट। तो एंथर और फिलामेंट अगर दोनों फ्यूज कर रहे हैं ना पूरे लेंथ में, तो उसको हम लोग बोलते हैं सिनेंड्रस। इसके अंदर आता है कुकुरबिटेसी फैमिली। कुकुरबिटेसी फैमिली में ना वही सब आते हैं, जैसे, उम, जो हमारे गॉड्स है ना, बिटर गॉड्स, ये सब जितने भी है ना वो सब सारे आते हैं कुकुरबिटेसी फैमिली में। उसमें क्या होता है सिनएंड्रस मतलब androecium पूरा का पूरा फ्यूज। सिनजेनेसिस मतलब क्या, सिर्फ और सिर्फ ऊपर का फ्यूजन और नीचे का नहीं। अगर सिर्फ नीचे का फ्यूजन होता है उसको क्या बोलते हैं, एडेल्फी। और एडेल्फी कितने टाइप के होते हैं, मोनोएडेल्फस, डायएडेल्फस, पॉलीएडेल्फस, सबके एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब एडिजन देखते हैं। एडिजन मतलब क्या बताया था मैंने, एडिसिव मतलब अलग-अलग मॉलिक्यूल के बीच का जो फोर्स होता है उसको एडिजन बोलते हैं, है ना। तो इपीपेटलस, इपीपेटलस का मतलब क्या होता है, attach to petals. Epiphyllous, epiphyllous का मतलब होता है अटैच टू टेपल्स। बताओ टेपल्स, टेपल्स क्या होता है, पेरियंथ। पेरियंथ क्या होता था बताओ जल्दी से। लिली फैमिली में, लिली में क्या होता है ना, सेपल्स और पेटल्स, अ, प्रॉपरली डिफ्रेंशिएटेड नहीं होते हैं, उसको पेरियंथ बोला जाता है, उसको टेपल्स भी बोलते हैं, ठीक है। सेपल्स पेटल्स दोनों को मिला के टेपल्स बोलते हैं, ठीक है। तो इपीफाइलस मतलब क्या होता है, attach to, attach to perianth. और एपिपेटलस मतलब क्या होता है, अटैच टू पेटल्स। इसका मतलब क्या है कि जो androecium है ना वो पेटल से अटैच होगा। एपिफाइलस में क्या होगा, androecium पेरियंथ से अटैच होगा। तो इसके एग्जाम्पल ब्रिंजल होते हैं जो सोलेनेसी फैमिली का है, और एपिफाइलस का एग्जाम्पल होता है लिली। यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है। तो ये देखो ये फिलामेंट मैंने बनाया है, यहाँ पे एंथर है। देखो ध्यान से, जो एंथर होता है ना यूजुअली बायलोब्ड होता है, मतलब उसमें टू लोब्स होते हैं। ऐसे कभी कभी Flower को ना निकाल के देखना, उसके एंथर जो होते हैं टू लोब के होते हैं। तो अब देखो ध्यान से, एक ये लोब हो गया, एक ये लोब हो गया, और हर लोब में ना ऐसे टू यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे ऐसे, अ, रीजन होते हैं जिसको स्पोरेंजियम बोलते हैं। तो एक लोब में टू स्पोरेंजियम, टू लोब में कितने स्पोरेंजियम, फोर स्पोरेंजियम। इस स्पोरेंजियम के अंदर होता है spore mother cell, spore mother cell, ये सब आगे आएगा, अभी मैं डिस्कस, अगर नहीं, नहीं भी समझ में आ रहा कोई बात नहीं। इसके अंदर आएगा स्पोर मदर सेल और स्पोर मदर सेल मियोसिस करेगा, नॉट माइटोसिस, मियोसिस करेगा और क्या फॉर्म करेगा, पोलन। पोलन क्या है, स्पोर है, ठीक है। तो मियोसिस करके यहाँ पे, मियोसिस करके बेसिकली किसका, किसका फॉर्मेशन करेगा, यहाँ पे पोलन का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। तो यहाँ से पोलन का फॉर्मेशन करेगा। आई थिंक यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल androecium. अगला जो पॉइंट है ना वो gynoecium है। Gynoecium is collection of female part, है ना, फीमेल पार्ट जो Flower के होते हैं उसके कलेक्शंस को देखो ध्यान से। फीमेल के जो ये पूरा पिस्टिल जो है ना, इसके थ्री पार्ट्स होते हैं। ये स्टिग्मा है, ऐसे प्लेटफॉर्म से रहता है, इसको स्टिग्मा बोलते हैं। ये स्टाइल है जो लंबा सा है ना, ये कनेक्ट जो कर रहा है ओवरी और स्टिग्मा को, इसको स्टाइल बोलते हैं। और ये पूरा का पूरा पिस्टिल है। और ये वाला पार्ट क्या है, थैलामस है। बेसिकली ये पिस्टिल मुझे यहाँ लिखना था, ये थैलामस है, ठीक है। ये वाला पार्ट थैलामस है यहाँ पे, और ये ओवरी और ये स्टिग्मा, इन दोनों को कनेक्ट करने वाला स्टाइल। बेसिकली क्या होता है ना, पोलन जो होता है ना स्टिग्मा पे आता है, यहाँ से पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन करता है और वो ओवरी में आता है। ओवरी के अंदर क्या होता है, ओव्यूल होता है, ठीक है। जो ओव्यूल है आ, वो मैं आगे डिस्कस करूंगा अभी, ठीक है। अगर मान लो सिंगल यूनाइट, हाँ ठीक है, तो gynoecium क्या हुआ, जो भी सिंगल यूनिट ऑफ पिस्टिल या कार्पेल, जो पिस्टिल या कार्पेल है ना, उसके जो सबको अगर यूनिट यूनाइट कर देंगे ना तो उसको हम लोग बोलते हैं gynoecium, ठीक है। अब मोनोकार्पेलरी हो सकता है और पॉलीकार्पेलरी हो सकता है। मोनोकार्पेलरी का मतलब क्या होता है, अगर एक पिस्टिल हो तो उसको मोनोकार्पेलरी, और अगर, क्योंकि पिस्टिल को कार्पेल भी, कार्पेल भी बोलते हैं इसलिए पॉलीकार्पेलरी का मतलब क्या होता है, अगर एक से ज्यादा पिस्टिल हो ना तो उसको हम लोग बोलते हैं पॉलीकार्पेलरी। अब ध्यान से सुनना, अगर पॉलीकार्पेलरी है, एक से ज्यादा पिस्टिल है, तो उसमें क्या क्या हो सकता है, एक एपोकार्पस हो सकता है और एक सिनकार्पस हो सकता है। मतलब जितने भी मल्टीपल पिस्टिल है, एक से ज्यादा पिस्टिल है, अगर वो सारे के सारे पिस्टिल फ्यूज हो गए, फ्यूजन का मतलब क्या होता है, सिन, तो सिनकार्पस है ना, ऑल कार्पल्स आर फ्यूज्ड। अगर मान लो वो फ्यूज नहीं है, अगर वो सारे के सारे फ्री है, तो एपोकार्पस। एपोकार्पस के अंदर आता है लोटस, रोज, माइकेलिया। ये ना ट्वेल्थ के, ट्वेल्थ में सेकेंड चैप्टर जो है ना, flowering plant, reproduction in flowering plant, उसमें gynoecium में ये दिया हुआ है शुरू में इंट्रोडक्शन में, वहां से मैंने हल्का सा इसको कोरिलेट किया है, तो प्लीज वहां से भी एक बार रेफर करना। एपो, देखो पहले तो अगर सिंगल पिस्टिल है तो वो मोनोकार्पेलरी, अगर मल्टीपल बहुत सारे पिस्टिल है, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, पॉलीकार्पेलरी। अब अगर बहुत सारे एक से ज्यादा पिस्टिल है तो हो सकता है वो फ्यूज कर जाए, अगर फ्यूज किया हुआ है तो उसको सिनकार्पस, अगर वो फ्री फ्री है तो एपोकार्पस। क्लियर है यहाँ तक? एग्जाम्पल देख लेना।
इसमें से सिनकार्पस में सबसे इंपॉर्टेंट जो एग्जांपल है ना वो पेपेवर है। पेपेवर किस को क्या बोलते हैं? पॉपी प्लांट बोलते हैं। पॉपी प्लांट से क्या, क्या निकलता है? ये ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में चैप्टर में दिया हुआ है। वहां से क्या निकलता है? मॉर्फिन, है ना। ये सब बेसिकली जो भी नारकोटिक सब्सटेंस है ना उससे पेपेवर पॉपी प्लांट से निकलता है, ठीक है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं अगला जो टर्म है ना वो placentation होता है। placentation भी gynoecium के अंदर आता है। इसमें देखो क्या होता है, अभी मैंने कुछ देर पहले जस्ट बताया था, ये ओवरी है, ओवरी के अंदर होता है ओव्यूल। इस ओव्यूल का अरेंजमेंट कैसा है ओवरी में ना, इसको हम लोग बोलते हैं placentation. placentation क्या है? ओव्यूल का अरेंजमेंट ओवरी में कैसा है, इसको हम लोग placentation बोलते हैं। तो placentation देखते हैं क्या होता है। Arrangement of ovule within the ovary is known as placentation, ठीक है। ओव्यूल कैसे अरेंज्ड है उसको हम लोग बोलते हैं placentation. अब देखो ध्यान से, मार्जिनल placentation. मार्जिनल placentation का मतलब क्या है कि जैसे ये वाला देखो ध्यान से, ये पूरा का पूरा ओवरी है, ठीक है। तुम तो बोलोगे कि ये पी, ये तो गार्डन पी है, तो इसमें क्या होता है ना कि ये आगे की तरफ ऐसे रहता है, ये वाला पार्ट ना डिजेनरेट हो जाता है। तो यहाँ पे ध्यान से सुनना, ये वाला जो है ना ये स्टिग्मा है, ये स्टाइल है और ये ओवरी है। ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है, है ना। ओव्यूल जो है ना वो कैसे अरेंज्ड है, वो जैसे यहाँ पे सारे के सारे ओव्यूल जो है ना मार्जिन पे अरेंज्ड है, इसलिए इसको मार्जिनल placentation, मतलब एक डायरेक्ट एक साइड में अरेंज्ड है, तो इसलिए इसको मार्जिनल placentation. जब इस पी पॉड को जब हम ओपन करेंगे ना तो ये दो पार्ट में अलग होता है और दो पार्ट में अलग होता है, और देखना आधे पी एक पार्ट में आते हैं और आधा पी एक पार्ट में आता है, मतलब ovules are arranged in two rows. ध्यान से सुनना, two rows in vertical suture. Vertical suture मतलब क्या, इस साइड जो ऐसे करके यहाँ पे ओपन करने के लिए रहता है ना, तो एक ही साइड में अरेंज रहता है इन टू रोज। तो ये मार्जिनल placentation हो गया, इसके एग्जाम्पल पी हो गए, है ना, ठीक है। अगला होता है एक्सियल। एक्सियल में क्या होता है ना, ovary is multilocular and ovule arrange in the central axis. एक सेंट्रल एक्सिस है, ध्यान से सुनना, एक सेंट्रल एक्सिस है, इसमें यहाँ पे ओव्यूल अरेंज्ड है, ध्यान से सुनना, ऐसे ओव्यूल अरेंज्ड है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं एक्सियल, एक्सियल placentation, ठीक है। इसके एग्जाम्पल होते हैं लेमन, टोमेटो, चाइना रोज। जब हम टोमेटो को कट करते हैं सैलेड के लिए तो उसमें देखना बीच से सारे सब, बीच से सब कुछ जुड़ा हुआ रहता है, सारे सीड बीच से जुड़े रहते हैं, तो इसका मतलब कैसा वो placentation है, एक्सियल placentation है। एक होता है parietal placentation. Parietal placentation का मतलब क्या होता है ना, ठीक है, parietal placentation का मतलब क्या होता है ना कि यहाँ पे जैसे ये वाला पार्ट देखो, ये है parietal placentation, ठीक है। तो इसमें क्या होता है ना, और देखो ध्यान से, इसमें क्या होता है ना कि ये साइड साइड में रहता है, जो ओव्यूल है ना वो साइड साइड में रहता है, तो उसके अलावा ये पेरिफेरी में भी रह सकता है, सेंटर में भी रह सकता है, ठीक है। इसके एग्जांपल मस्टर्ड और आर्जीमोन है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है ये। एक चीज ध्यान रखना कि जो मस्टर्ड है ना, मस्टर्ड में क्या होता है, बीच में, यहाँ पे ध्यान से सुनना, बीच में ना फ्यूज सेप्ट, ये फॉल्स सेप्टम होते हैं, ये प्रॉपर सेप्टम नहीं बने होते हैं, ठीक है। तो ये एक फॉल्स सेप्टम बना होता है मस्टर्ड में, ठीक है। तो ये parietal टाइप हो गया। parietal टाइप में क्या है, साइड साइड से ऐसे जुड़ा हुआ है, ठीक है। parietal टाइप में ये साइड साइड से जुड़ा हुआ है। एक्सियल में क्या होता था, ये मल्टी मल्टीलोक्यूलर होता था। देखो एक, एक लोक्यूल यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, है ना, मल्टीलोब्यूलर या मल्टीलोक्यूलेटेड है और सेंट्रल से जुड़े हुए हैं। अगला जो है ना फ्री सेंट्रल है। फ्री सेंट्रल का क्या मतलब है, ये देखो ध्यान से, ये ना यूनिलोकुलर है, मतलब ये पूरा का पूरा एक ही कंपार्टमेंट है और इसी में ए, यहाँ से ना ऐसे ही मल्टीपल, मल्टीपल ओव्यूल जो है ना ऐसे करके यहाँ से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ओवरी यूनिलोक्यूलेटेड है, ovules are born at the central axis. इसको हम लोग एक्सियल से कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? एक्सियल में क्या होता है, मल्टीलोक्यूलेटेड होता है, है ना, और ये क्या होता है, जो फ्री सेंट्रल है ना, इसमें क्या होता है, यूनिलोक्यूलेटेड होता है। इसके एग्जांपल क्या होता है, प्राइम रोज और डायंथस होता है। ये एग्जांपल एनसीईआरटी के एग्जांपल है, ये एग्जांपल ही पूछे जाते हैं तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ तक। उसके अलावा सबसे advance basal type. Basal type में क्या होता है, देखो ध्यान से, ये पूरा का पूरा जो है ना ऐसे करके यहाँ पे ऐसे ये स्टिग्मा हो गया, ये स्टाइल हो गया, ये वाला पूरा का पूरा क्या हो गया, ओवरी हो गया, और इसमें ओव्यूल ना नीचे से ऐसे अटैच्ड है, नीचे से ऐसे अटैच्ड है। ये जो बेसल टाइप है ना ये मोर एडवांस है, तो एडवांस है तो एडवांस फैमिली में होगा, जैसे सनफ्लावर में होता है और, और मेरीगोल्ड फैमिली में होता है, ठीक है। बेसल टाइप में सिंगल ओव्यूल होते हैं, ठीक है। अभी हम एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं। मार्जिनल किसमें था, टू रोज में था और एक साइड में था। एक्सियल, एक्सियल में क्या हो रहा था, मल्टीलोक्यूलेटेड था और सेंट्रल से अटैच्ड था। पेराइटल, पेराइटल टाइप में क्या हो रहा था, पेरिफेरी से ऐसे अटैच्ड थे। पेराइटल के एग्जांपल मस्टर्ड, मस्टर्ड में क्या होता है, फॉल्स सेप्टम भी होता है, इसको मैं डिस्कस करूंगा आगे। उसके अलावा, अ, फ्री सेंट्रल में क्या होता है, ये यूनिलोक्यूलेटेड होता है। इसको एक्सियल से कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे कि ये यूनिलोक्यूलेटेड होता है और सेंटर से, सेंट्रल एक्सिस से जुड़े होते हैं सारे ओव्यूल। अगला कौन सा, बेसल टाइप। बेसल में क्या होता है, एक ही होता है ओव्यूल और वो क्या होता है, यहां से मतलब से-, बेस से जुड़ा हुआ रहता है। क्लियर है यहां तक, ठीक है। तो अब इसमें ना देखते हैं यहाँ पे, ये बहुत बहुत ईजी है। ये कब के क्वेश्चन है, 2019 के क्वेश्चन है, तो इसको हम लोग मैच करते हैं। चलो बेसल टाइप, सबसे पहले बेसल टाइप है, बहुत ईजी है। कौन सा था, बेसल इज मोर एडवांस, तो ये मोर एडवांस फैमिली में होगा, तो किसमें होगा, बेसल सनफ्लावर में होगा, ठीक है यहाँ तक। उसके अलावा फ्री सेंट्रल, फ्री सेंट्रल अभी जस्ट मैंने याद करवाया था, क्या था उसमें, मोनोलोकुलर, है ना, मोनोलोकुलर वाले में होता था। फ्री सेंट्रल के लिए मतलब यूनिलोकुलर वाले में होता था, इसमें प्राइम रोज एंड डायंथस था इसका एग्जांपल, है ना। तो इसमें देखते हैं, तो इसमें मोनोसेंट्रल अगर हो तो मोनोसेंट्रल कहाँ है अपना, हम्म, मतलब मोनोसेंट्रल नहीं, क्या free central, free central dianthus, ठीक है यहाँ तक। पेराइटल, पेराइटल मतलब क्या होता था, साइड साइड से आ जाता था यहाँ पे, है ना, पेराइटल यहाँ पे है। इसका क्या था एग्जाम्पल, मस्टर्ड और आर्जीमोन। तो पेराइटल के एग्जाम्पल देखते हैं, मस्टर्ड, पेराइटल का मस्टर्ड। एक्सियल, एक्सियल में कौन सा आ जाएगा फिर अब, एक्सियल में यहाँ पे चाइना रोज मैंने एग्जाम्पल दिया हुआ था एक्सियल में, है ना। एक्सियल में क्या होता था, मल्टी लोक्यूलेटेड होता था, और इसके एग्जाम्पल चाइना रोज है, तो चाइना रोज एक्सियल का हो जाएगा, ठीक है, एक्सियल का चाइना रोज।
तो बी का टू आना चाहिए, बी का टू आना चाहिए, तो ये दोनों ऑप्शन तो यहाँ से रॉन्ग हो गया। उसके अलावा ए का फोर आना चाहिए, ए का फोर आना चाहिए, बी का टू, सी का वन एंड डी का थ्री, ठीक है। तो अपना आंसर यहाँ पे ये वाला आ गया। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। Placentation in which ovule develop on the inner wall of the ovary और in the periphery part each, बताओ जल्दी से क्या होगा। ये क्या है? Placentation in which ovule develop on the inner wall of the ovary और in the periphery part. Peripheral part अगर है तो क्या होगा बताओ जल्दी से? पेराइटल टाइप है ना, पेराइटल टाइप, ठीक है। एक ये क्वेश्चन है, इसमें देखो which of the following diagram represent placentation in dianthus. Dianthus, dianthus में क्या बताया था अभी जस्ट कि 2011 का क्वेश्चन है। तो डायंथस में अभी जस्ट मैंने बताया था, क्या बताया था डायंथस में? डायंथस एंड प्राइम रोज, इसमें क्या था? फ्री सेंट्रल टाइप था। फ्री सेंट्रल मतलब दिस टाइप है ना, यूनिलोकुलेटेड होना चाहिए। तो अभी हम लोग देखते हैं यूनिलोकुलेटेड होना चाहिए। क्या ये यूनिलोकुलेटेड है? नहीं है, ये मल्टीलोकुलेटेड है। ये तो मार्जिनल टाइप है, है ना, ये पेराइटल टाइप है, ये फ्री सेंट्रल टाइप है, तो इसके आंसर बी हो जाएगा, है ना, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। अब हम लोग देखो अभी इसके मैं नोट्स नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर तुम्हें कोई भी दिक्कत होगी ना तो इसमें कमेंट सेक्शन पे कमेंट करना।